Hello everyone, this is me Divyanshu Singh and here I am going to show you, I am going to solve the some questions of uh, some extra questions related to fraction in this video. तो इस वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे, इस वीडियो में हम लोग Fraction के कुछ एक्स्ट्रा और बढ़िया मतलब इजी से मॉडरेट लेवल तक के क्वेश्चन को देखेंगे। चलिए तो देखिए यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है वो लिखा हुआ है if two upon three of a number is six, if two upon three of a number is six find the number. मतलब अगर किसी भी नंबर का two upon third part six है तो नंबर क्या है। तो देखिए यहाँ पे जैसे लिखा है वैसे लिख देते हैं। यहाँ पे लिखा है two upon three of a number, तो आ, लिख दिया, चल भाई हाँ, तो two upon three of a number, तो two upon three of a number कितना दे रखा है, two upon three of a number ये दिया हुआ है सिक्स, मतलब इक्वल टू सिक्स। ये क्वेश्चन बोल रहा है कि किसी भी नंबर का टू अपॉन थ्री कितना होता है, सिक्स होता है। अच्छा तो देखिए टू अपॉन थ्री, चाहे हम नंबर को एक्स मान सकते हैं क्योंकि हमें नंबर तो पता नहीं है तो उसको हम एक्स भी मान सकते हैं, लेकिन रहने देते हैं। ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, यहाँ पे रहते हैं नंबर और which is going to be equal to six. हम्म, अब नंबर को यहाँ छोड़ देते हैं क्योंकि हमें नंबर फाइंड आउट करना है, और नंबर के साथ जैसे कोई भी चीज़ अगर फाइंड आउट करनी होती है तो उसके साथ उसको अकेला करना होता है, एक तरह से समझ लीजिए सबसे अकेला छोड़ना होता है। तो नंबर के साथ जो भी कुछ है, चाहे वो प्लस में हो, मल्टीप्लाई, डिवाइड में, किसी किसी में भी हो, उसको तुरंत वहाँ से उठाइए और इक्वल टू के इस तरफ ढकेल दीजिए। लेकिन इक्वल टू के इस तरफ जो पहले से दिया है उसको लिख दीजिए। अब देखिए ये जो Fraction है ये यहाँ मल्टीप्लाई में है तो उधर जाके डिवाइड में होगा, लेकिन Fraction को डिवाइड में मत करिए। Fraction जब उधर जाता है तो मल्टीप्लाई ही रखिए, बस नंबर का रेसिप्रोकल हो जाता है, थ्री अपॉन टू हो जाता है। ये कैसे हुआ, जैसे इधर सिक्स लिखा था, उधर से टू अपॉन थ्री इसके नीचे आता और नीचे आता तो ये थ्री घूम के फिर ऊपर चला जाता, तो सिक्स मल्टीप्लाई थ्री अपॉन में टू आ जाता, तो वही चीज़ हुआ सिक्स मल्टीप्लाई। अब इसको कट कर दीजिए, टू थ्री जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, तो आपका जो नंबर है वो क्या है, वो नाइन है। तो आई होप ये आपको समझ में आ चुका होगा वाला क्वेश्चन, बहुत छोटा था, आसान भी था। तो यही पूछा था कि किसी भी नंबर का अगर टू अपॉन थ्री सिक्स है तो नंबर क्या है, तो ये हो गया। बस ये ध्यान रखिए इसमें क्या नई चीज़ सीखने को मिली कि इसमें Fraction जब उधर जाता है तो रेसिप्रोकल हो जाता है। अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। इसमें लिखा हुआ है कि find the product, product of six upon seven and two two whole two upon three. तो इसमें से कुछ बच्चों, कुछ बच्चों को कि प्रोडक्ट की मीनिंग नहीं होगी पता कि प्रोडक्ट मतलब होता क्या है, प्लस होता है कि माइनस की मल्टीप्लाई की डिवाइड। तो भैया प्रोडक्ट मतलब होता है मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे हमें six upon seven and two whole two upon three का मल्टीप्लिकेशन करना है। सर ये तो आसान है, कर सकते हैं, बस इसमें थोड़ा सा चेंजेस ये करना है कि this is, this is written in mixed fraction, we have to convert this mixed fraction into improper fraction, मतलब इसको इम्प्रॉपर में चेंज करना है। करिए तो यहाँ आ गया six upon seven multiply three two जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स और टू एट, एट अपॉन थ्री। तो अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करते हैं, तो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, फिर एट टू जा सिक्सटीन और अपॉन में आ गया सेवन और हो गया ये सॉल्व। आसान था। चलिए थर्ड देखते हैं, सॉल्व करना है यहाँ पे हमें। अच्छा भैया, तो here we use the property of DMAS. What is the property of DMAS? The property of DMAS is D for divide, M for multiply, A for addition and S for subtraction. तो जिस भी क्वेश्चन में सारी चीज़ें एक साथ आ जाती हैं, सारी चीज़ें एक साथ आ जाएं तो उसमें सबसे पहले डिवाइड, फिर मल्टीप्लाई, फिर प्लस, फिर माइनस करते हैं। तो देखिए इसमें प्लस भी है, डिवाइड भी है, माइनस भी है। तो अभी हमने बताया प्लस भी है, माइनस भी है, डिवाइड भी है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो डिवाइड हमें दिख रहा है कि इन दोनों के बीच में डिवाइड है, डिवाइड के बगल बगल यही Fraction है, तो इन्हीं दोनों का डिवीजन करना है। तो टू अपॉन थ्री यहाँ लिख दिया प्लस, अब डिवाइड। अब आपको पता है कि जैसे मान लीजिए लिखा है फिफ्टीन डिवाइड थ्री, अगर इस तरह लिखा है तो कुछ इस तरह से कॉलम बनाया, फिफ्टीन अंदर लिखा, थ्री ऐसे लिखा। तो क्या इसमें भी ऐसे करें, टू अपॉन फाइव को बाहर लिख दें और फोर अपॉन फाइव को अंदर लिख दें, कैसे करें? ऐसे डिवाइड करना पॉसिबल है? हाँ पॉसिबल तो है, लेकिन बड़ा कंफ्यूजन हो कंफ्यूजिंग हो जाएगा। तो क्या करिए, कभी भी Fraction का अगर डिवीज़न आता है तो उसको मल्टीप्लिकेशन में चेंज कर दीजिए। जैसे फोर अपॉन फाइव लिख दिया, डिवाइड का मल्टीप्लाई बना दिया। अच्छा ऐसा कर सकते हैं, हाँ। फिर क्या करेंगे, पलट देंगे इनको, फाइव और अपॉन में क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। बाकी माइनस को वैसे का वैसे लिखा रहने देंगे। तो I hope इतना समझ में आया होगा। ये कैसे हो गया सर? तो यहाँ पे देखिए फोर अपॉन फाइव लिखा था और डिवाइड टू अपॉन फाइव, तो अपॉन में लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो अंदर का अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा और बाहर का बाहर मल्टीप्लाई हो जाता है। तो फोर के साथ कौन मल्टीप्लाई में आएगा, फाइव, और यहाँ जो नीचे फाइव के साथ कौन मल्टीप्लाई में आएगा, टू। तो वही सेम चीज़ देखिए हुई। तो कभी भी डिवीज़न का आ जाए, जैसे लिखा है वन अपॉन टू डिवाइड में थ्री अपॉन का सेवन, ऐसे लिखा है, तो तुरंत क्या करिए, वन अपॉन टू डिवाइड का बनाइए मल्टीप्लाई, सेवन गया ऊपर, थ्री गया नीचे, बस। अब तो आगे सॉल्व भी कर सकते हैं, ठीक। तो अब देखिए सॉल्व करते हैं, तो टू टू जा फोर हो गया और फाइव से फाइव कट गया। हम्म तो यहाँ आ गया टू अपॉन थ्री और प्लस में कितना आ गया टू, क्योंकि इधर तो कुछ बचा नहीं, और माइनस में आ गया थ्री। अब देखिए पहले क्या करेंगे, पहले हम लोग प्लस करेंगे फिर करेंगे माइनस, चाहे तो आप दोनों एक साथ कर सकते हैं। तो देखिए अपॉन में वन लगा देते हैं, यहाँ पे भी अपॉन में वन लगा दिया। तीनों का एलसीएम लेंगे तो आपको पता है थ्री ही आने वाला है। हम्म और उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा टू और प्लस करके यहाँ पे आ जाएगा सिक्स और यहाँ पे आ जाएगा माइनस का नाइन। ये कहाँ से आ गया सर? तो देखिए भैया एलसीएम ले लिया थ्री, आपको पता है थ्री वन जा थ्री वन जा थ्री, थ्री ले लिया। बारी बारी से इसके पहले वाले जो वीडियो उसमें हमने बताया कैसे करते हैं, तो टू अपॉन थ्री को साइड में ले जाएंगे, टू अपॉन वन को साइड में लेकर जाएंगे, थ्री अपॉन वन को साइड में लेकर जाएंगे और जो एलसीएम आया था उससे बारी बारी से मल्टीप्लाई कराएंगे। अगर ये करना नहीं आता है तो हमने इससे पहले वाली वीडियो में ये सारी चीज़ें बताई हैं। तो देखिए ये कट हो गया, टू बचा टू लिख दिया, यहाँ कुछ कट नहीं होगा, थ्री टू जा सिक्स लिख दिया, यहाँ थ्री थ्री जा नाइन लिख दिया। अब उसके बाद इनको देखिए सिक्स टू एट होता है, eight minus nine upon three है, एट में से नाइन निकालिए, बचेगा माइनस का वन क्योंकि साइन डिफरेंट है और माइनस होगा, बड़े की साइन लगेगी और अपॉन में आ गया थ्री। तो ये चीज़ तो आपका सॉल्व हो गया।
अब बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन में। तो आई होप इसमें आपको आ, समझ में आया होगा। इसमें बस आपने एक नई चीज़ ये सीखी कि कभी भी अगर डिवीज़न वाले Fraction आ जाते हैं तो तुरंत मल्टीप्लाई बनाइए और पीछे वाले नंबर का रेसिप्रोकल कर दीजिए, आगे का नहीं पीछे का रेसिप्रोकल कर देंगे। मल्टीप्लिकेशन करना है तो 2.05 का मल्टीप्लाई करना है 1.3 से करना है। तो सर इसमें क्या है, तो इसमें भी कुछ बच्चों को प्रॉब्लम होती है, मल्टीप्लाई तो वो कर लेते हैं, अगर उनको मल्टीप्लाई करने के लिए कह दिया जाए तो तो कर लेंगे, लेकिन उसके बाद क्या प्रॉब्लम आती है, डेसिमल लगाने वाली प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट हो जाती है कि डेसिमल कहाँ लगाते हैं। तो कुछ बच्चे पहले नंबर को देख के लगा लेते हैं डेसिमल, कुछ दूसरे को लगा लेते हैं, कुछ है स्मार्ट जिनको पता है। तो देखिए ये हमने मल्टीप्लिकेशन कर ली बातों बातों में। अब उसके बाद क्या करेंगे, डेसिमल लगाने की बारी है। तो भैया पहला जो नंबर था वहाँ डेसिमल के बाद दो डिजिट थे, तो यहाँ से दो दो डिजिट मिल गए, और जो दूसरा वाला डेसिमल था वहाँ डेसिमल के बाद वन डिजिट था, ये भी मिल गया। तो टू और वन कितना हो गया, थ्री। तो यहाँ पे वन टू थ्री के बाद डेसिमल लगेगा, ना टू के बाद ना वन के बाद, सीधे थ्री के बाद। तो आपका आंसर आएगा टू पॉइंट सिक्स सिक्स और ये फाइव आ जाएगा। तो ये भैया आंसर आएगा। चलिए ये तो आसान था। डेसिमल इसमें क्या, इसमें क्या नई चीज़ सीखना था, इसमें बस यही नई चीज़ सीखनी थी कि डेसिमल पॉइंट कहाँ लगाते हैं, बाकी मल्टीप्लाई करना तो आपको आता ही है। Let's move to the question number fifth. Question number fifth में इसको सॉल्व करना है, माइनस प्लस है, अपॉन में वन लगा दीजिएगा, यहाँ लगा दीजिएगा minus plus. This is homework for you, you can do it easily, इसको आप आराम से कर सकते हैं। सिक्स देखिए, सिक्स में है असेंडिंग ऑर्डर में करना है। एक बता देते हैं, एक आप घर पे करिएगा, मतलब कॉपी में सॉल्व करिएगा एज अ होमवर्क, और उसके बाद उसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसका भी आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए देखते हैं। तो ये है, इसको असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। पहली बात तो असेंडिंग ऑर्डर मतलब होता है छोटे से बड़ा, मतलब छोटा बड़ा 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 करते चले जाइए। तो सबसे पहले कभी भी अगर जैसे नंबर का आता था, जैसे जब छोटी क्लास में थे, जैसे twenty four, eighty two, seventy six, fifty nine, ninety eight इनका आता था, तो हम लोग असेंडिंग और डिसेंडिंग कर लेते थे। सबसे छोटा ढूंढ लिया, फिर उससे बड़ा ढूंढ लिया, फिर उससे बड़ा ढूंढ लिया, फिर उससे बड़ा ढूंढ लिया। लेकिन इसमें Fraction वाले में बड़ी प्रॉब्लम होती है कि इसमें कैसे ढूंढा जाए कि कौन सा किसका है। तो इसमें देखिए क्या करिए, सबसे पहला काम जो करना होगा वो आपको लेना होगा एलसीएम। और सर एलसीएम किसका लेंगे, उस लेंगे सेवन, फाइव और उसके बाद सिक्स का, मतलब ये जो नीचे नंबर्स हैं इन्हीं का एलसीएम लेंगे। तो इनका एलसीएम आएगा क्या, तो अब यहाँ एलसीएम लेने वाली बारी आती है कि एलसीएम क्या आएगा इनका। तो चलिए देखते हैं एलसीएम क्या आता है। तो सेवन, फाइव और सिक्स का एलसीएम निकालने के लिए क्या करते हैं, एलसीएम निकालने के लिए सेवन और फाइव और सिक्स का हम लोग कर लेते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन। टू से होगा, सेवन हो गया, फाइव हो गया और यहाँ थ्री आ जाएगा। फिर उसके बाद थ्री से करेंगे तो आएगा सेवन, फाइव और वन आएगा। फाइव से किया तो सेवन और वन और वन आ गया, सेवन से किया तो वन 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 आ गया। तो कितना आ जाएगा, टू मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई का फाइव मल्टीप्लाई का सेवन, तो कितना आ जाएगा, टू थ्री जा सिक्स और सिक्स फाइव जा थर्टी और थर्टी सेवन जा कितना होता है, टू हंड्रेड ट्वेंटी वन, मतलब टू हंड्रेड टेन। तो ये चीज़ आ गया हमारा। तो हमारे जो एलसीएम था वो कितना आ गया, टू हंड्रेड टेन आ गया। अब क्या करना है, अब जितने भी यहाँ पे Fraction लिखे थे, जैसे टू अपॉन सेवन लिखा था, थ्री अपॉन फाइव लिखा था और फाइव अपॉन सिक्स लिखा था, इनके जो डिनोमिनेटर है उसको हमें ये टू हंड्रेड टेन बनाना है, डिनोमिनेटर को 210 बनाना है। तो उसे कैसे बनाएं, तो सेवन में कितना मल्टीप्लाई कर देंगे 210 आ जाए, तो इतना तो पता होना चाहिए कि 30 से मल्टीप्लाई करेंगे। नहीं पता है तो आप 210 को सेवन से डिवाइड कर लीजिए, फिर फाइव से, तो फाइव टू हंड्रेड टेन को फाइव से डिवाइड कर लें, और नहीं पता है तो 210 को सिक्स से डिवाइड कर लें, तब भी आ जाएगा। तो जो काम नीचे करेंगे वही काम ऊपर करेंगे। चलो भैया यहाँ तो ये नीचे 210 बन गया और ऊपर जो आएगा सो आएगा, बन गया। अब इसमें फाइव को क्या बनाना है, 210 बनाना है, तो कितने से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा, तो हम इसको करेंगे 42 से। तो जो काम नीचे करेंगे वही काम हमें ऊपर भी करना पड़ेगा। ठीक है, चलो ये भी हो गया। यहाँ कितना बन जाएगा, थ्री टू जा सिक्स और फोर थ्री जा ट्वेल्व, वन ट्वेंटी सिक्स आ गया और अपॉन में आ गया टू हंड्रेड टेन आ गया। यहाँ सिक्स में कितना मल्टीप्लाई कर देंगे टू हंड्रेड टेन आ जाए, तो सिक्स थ्री जा एटीन होता है, बचा कितना थ्री, थर्टी सिक्स फाइव जा थर्टी, थर्टी फाइव से करेंगे, ऊपर भी थर्टी फाइव से करेंगे, तो अब नीचे करेंगे तो नीचे आ जाएगा टू हंड्रेड टेन और ऊपर करेंगे तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव आ गया। अब जो हमारा आंसर आया जो बना वो क्या चीज़ है, ये रहा और थर्ड पॉइंट ये रहा। तो इसमें सिक्सटी अपॉन टू, इसमें से सबसे छोटा, देखिए डिनोमिनेटर अगर सेम हो गया तो हम लोग बस ऊपर वाले को लुकअप करेंगे और बता देंगे जो सबसे छोटा होगा उसको पहले, फिर उससे बड़ा उसके बाद, ऐसे करेंगे। तो यहाँ पे लिखा है sixty upon two hundred ten, ये सबसे छोटा है, इससे बड़ा कौन सा है one twenty six upon two hundred ten, और इससे भी बड़ा कौन सा है one seventy five upon two hundred ten. ये असेंडिंग ऑर्डर में हो गया। लेकिन इसमें एक काम ये करना है कि sixty upon two hundred ten ये किसका बना था, two hundred two upon seven का बना था, तो टू अपॉन सेवन लिख दिया। One twenty six upon two hundred ten किसका बना था, थ्री अपॉन फाइव का बना था, और one seventy five upon two hundred ten किसका बना था, फाइव अपॉन सिक्स का बना था। तो लास्ट में वो जो रियल नंबर जो रियल थे Fraction उनको लिख देंगे। तो आई होप आपको इतनी बात समझ में आई होगी। इसमें सबसे पहले क्या करते हैं, एलसीएम निकालते हैं डिनोमिनेटर का। जब डिनोमिनेटर का एलसीएम आ जाता है तो सारे डिनोमिनेटर्स को हमें वो एलसीएम वाला नंबर बनाना होता है, तो उसके नीचे जितना भी नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा उतना ही ऊपर करेंगे। फिर जब ये सॉल्व हो जाएगा तो उसमें से हम लोग छोटा नंबर ढूंढेंगे, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा लिख सकते हैं क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है। उसके बाद फिर क्या करेंगे, रियल नंबर लिख देंगे, खत्म।
सेवन्थ ये आपके लिए होमवर्क होगा, फाइंड द प्रोडक्ट, मल्टीप्लाई करना है, बड़े आराम से कर लेंगे। एट देखते हैं, लिखा है अर्नव स्पेंड इतना आवर्स इन स्टडीज़, इतना अर्नव जो है एक लड़का है, इतना घंटा पढ़ने में खेल, पढ़ने में स्पेंड करता है टाइम, इतना घंटा खेलने में करता है, तो how much, how much time did he spend in all, तो टोटल टाइम कितना स्पेंड करता है। तो स्टडीज़ में कितना स्पेंड करता है, स्टडीज़ में स्पेंड करता है one whole three upon four hours. तो फटाफट इसको कन्वर्ट कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, फोर वन जो four three seven, seven upon four hours हो गया, ये स्टडीज़ में हो गया। उसके बाद क्रिकेट खेलने में कितना स्पेंड करता है, ये भी क्रिकेट खेलता है भैया, two whole one upon two hour इतना करता है वो स्पेंड क्रिकेट खेलने में। तो ये भी सॉल्व कर लीजिए, टू टू जा फोर और one five, five upon two hour हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन में आपको पता है ना क्या करना है, मतलब इतना घंटा वो पढ़ाई में जाता है उसका, इतना घंटा खेलने में जाता है, तो टोटल कितना, how much time did he spend in all, तो टोटल वो कितना टाइम करता है, तो क्या करेंगे, प्लस करेंगे, प्लस ही तो करेंगे, तो सब सिंपल से सवाल है। टोटल टाइम तो कितना हो जाएगा, सेवन अपॉन फोर और प्लस का फाइव अपॉन टू, दोनों को जोड़ देंगे तो जो आंसर आएगा वो हमारा हो जाएगा। आप देखिए आंसर कैसे आएगा, मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं या फिर देखिए एक दूसरे के टेबल में आते हैं, आते हैं तो बड़ा वाला ले लिया, हमारा एलसीएम आ गया। अब क्या करेंगे, बारी बारी से दोनों को साइड में लेकर जाएँगे और जितना एलसीएम आया था उससे मल्टीप्लाई करा देंगे। तो कट करिए थोड़ा सा, टू टू जा फोर और फोर से फोर कट गया, यहाँ बचा सेवन प्लस यहाँ बचा फाइव टू जा टेन, बीच में मल्टीप्लाई है ना, तो फाइव टू जा टेन, जोड़िए कितना है सेवनटीन अपॉन फोर, इतना टाइम वो टोटल स्पेंड करता है। लेकिन इसको मिक्स्ड में कन्वर्ट कर दीजिए, तो सेवनटीन अंदर लिखेंगे और फोर को लिखेंगे बाहर, कर लीजिए डिवाइड, कितनी बार में जाएगा, हाँ फोर फोर जा सिक्सटीन माइनस किया वन बचा। तो मिक्स्ड में कैसे लिखते हैं, यहाँ वन वाले जो रिमाइंडर होता है उसको बीच में और क्वेश्चन को ऊपर लिखेंगे और, उम, एक सेकंड, फोर फोर जस्ट फोर फोर सिक्सटीन, हाँ और नहीं सॉरी गलत हो गया, गलत हो गया, फोर को हम बीच में लिखेंगे, वन को ऊपर लिखेंगे और फोर को नीचे लिखेंगे। इतना घंटा वो क्या करता है, स्पेंड करता है टोटल। तो आपने इसमें नई क्या चीज़ सीखी, आपको तो पता ही है प्लस करना है, बस इसमें ये चीज़ सीखा होगा कि मिक्स्ड फ्रैक्शन में कैसे लिखते हैं। तो देखिए हम लोग वी ऐसे बनाते हैं ना, उल्टा वी बनाइए यहाँ पे, उल्टा वी ऐसे फिर ऐसे जाएगा, तो फोर को बीच में, वन को ऊपर और ये वाले फोर को नीचे। तो देखिए सॉल्व करने पर फोर फोर जो sixteen, one seventy, seventeen upon four आ गया कि नहीं आ गया। सिंपली ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। अब आगे देख लेते हैं। नाइन्थ में है एक स्क्वायर पेपर है जिसकी साइड दे रखी है, उसका पेरीमीटर और एरिया निकालना है। मतलब एक स्क्वायर है, स्क्वायर की जानते हैं the property of square is that कि all all the sides of square are equal, square की सारी साइड्स इक्वल होती हैं। तो अगर एक साइड गिवन है जैसे ten ten whole two upon five centimetre, तो सारी साइड वही हो जाएगी, ten whole two upon five centimetre, ten whole two upon five centimetre, ten whole two upon five centimetre. ये होती है स्क्वायर की प्रॉपर्टी।
तो अगर हम लोग साइड की बात करें तो side is given here. What is the side? Side is two whole ten whole two upon five centimetre. Solve करिए, टेन फाइव जा फिफ्टी, फिफ्टी टू, तो fifty two upon five centimetre side आ गई। Now we have to find the perimeter and area. हमें पेरीमीटर निकालना है और एरिया, तो यहाँ पे फॉर्मूला लगेगा। क्या लगेगा यहाँ पे? Formula. We have to find the formula. What is the formula to find the perimeter of square? Square का पेरीमीटर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? तो सर ये होता है फोर इंटू साइड, ये आपको पता होना चाहिए। और नहीं पता है तो पेरीमीटर मतलब होता है सारी साइड को प्लस कर दो, साइड साइड प्लस कर दो, तब भी आ जाएगा। तो देखिए फोर इंटू साइड कितना दे रखा है, फिफ्टी टू अपॉन फाइव दे रखा है। कुछ कटे पिटेगा नहीं, मल्टीप्लाई कर दीजिए। फोर टू जा एट और फोर फाइव जा twenty, two hundred eight upon five centimetre आ गया इसका perimeter. Now we have to find the area. Area कैसे निकालते हैं? एरिया निकालने के लिए फॉर्मूला होता है साइड इंटू साइड होता है। तो साइड कितना दे रखा है, वही फिफ्टी टू अपॉन फाइव, इसका भी मल्टीप्लाई हो जाएगा फिफ्टी टू अपॉन फाइव, कर लीजिए मल्टीप्लाई। तो ऊपर ऊपर करा लीजिए फिफ्टी टू का फिफ्टी टू से करा लेते हैं भाई, फिफ्टी टू का फिफ्टी टू, टू जा फोर, फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा twenty five, zero seven two, two thousand, two thousand seven hundred four ऊपर आया और अपॉन में फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, और ये हो जाएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। स्क्वायर में लिखते हैं ना एरिया को, तो ये था। तो इसमें साइड पता थी हमें, पेरीमीटर कैसे निकालेंगे, फोर इंटू साइड कर दिया, एरिया कैसे निकालेंगे, साइड इंटू साइड कर दिया। ये दोनों जो फॉर्मूलेज हैं ये स्क्वायर के से रिलेटेड हैं, ध्यान रखिएगा। अब इसको देखते हैं, we have to find the value, value find out करनी है। तो देखिए यहाँ पे ये जो क्वेश्चन लिखा है इसमें करना क्या है, इसमें बस पहले जो नीचे है मिक्स फ्रैक्शन उसको सॉल्व करिए। ऊपर वन लिखा है, ये रही मेन लाइन, इसको सॉल्व करिए। फाइव थ्री जा फिफ्टीन और थ्री एट्टीन, यहाँ पे आ गया एट्टीन अपॉन फाइव, प्लस लगा देंगे, फिर वही मेन लाइन खींचेंगे, ऊपर रहेगा वन, इसको सॉल्व करिए, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में एट प्लस करेंगे तो कितना आएगा फोर्टी फोर, और अपॉन में आ गया नाइन, और प्लस करेंगे, यहाँ सॉल्व करिए, यहाँ पे सॉल्व नहीं करना है तो इसको ऐसे रहने देते हैं, one whole three upon five. अब सर अब आगे क्या करें, तो देखिए जो लाइन हमने बड़ी खींची है मेन लाइन है। तो अब इसके बाद क्या करना है कि ये जो नीचे वाला नंबर है ये भाग के पहुंच जाएगा ऊपर, और ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाता है। तो फाइव का वन से होगा तो फाइव अपॉन एट्टीन हो जाएगा, और प्लस करके नाइन ऊपर जाएगा तो नाइन अपॉन फोर्टी फोर आ जाएगा, और उसके बाद प्लस करके ये ऊपर जाएगा तो आ जाएगा फाइव अपॉन थ्री आ जाएगा। हाँ, तो ये चीज़ आ गया, बस यही चीज़ होता है, ऊपर चला गया। अब उसके बाद इनको ऐड करके हमें आंसर लाना है, तो क्या करेंगे, एलसीएम निकालेंगे, किसका, इनके डिनोमिनेटर का। तो एट्टीन, फोर्टी फोर और थ्री, तो टू से कट करते हैं तो टू नाइन जाए एट्टीन, यहाँ ट्वेंटी टू आ गया, थ्री को टच ही नहीं करना है।
उसके बाद फिर किससे टू से करेंगे, नाइन आया, यहाँ इलेवन आ जाएगा, यहाँ थ्री आ गया। फिर हम लोग थ्री से करेंगे तो थ्री आ गया, यहाँ पे इलेवन आ गया, यहाँ वन आ गया। उसके बाद फिर थ्री से करेंगे तो वन, इलेवन और वन, फिर इलेवन से कर देंगे वन और वन और वन। अब इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और इलेवन, थर्टी सिक्स का इलेवन से करेंगे तो कितना आएगा, इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स और इलेवन थ्री जा thirty three, thirty nine, three ninety six. तो जो हमारा एलसीएम आ गया वो आ गया थ्री नाइन्टी सिक्स। चलो एलसीएम आ गया। अब हमने आपको बताया था क्या करेंगे, बारी बारी से सबको साइड में लेकर जाएंगे और थ्री नाइन्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कराएंगे। चलिए देखते हैं, तो फाइव अपॉन एटीन को साइड में लेकर जाएंगे, थ्री नाइन्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कराएंगे तो एटीन थ्री नाइन्टी सिक्स को कितनी बार में कट करेगा, एटीन टू जा थर्टी सिक्स और बच्चा यहाँ three, three thirty six, eighteen two जा थर्टी सिक्स और ट्वेंटी टू का फाइव से मल्टीप्लाई करा दीजिए। तो ध्यान रखिएगा इसका, फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा ten one eleven, one hundred ten आ गया, प्लस है। अब किसकी बारी है, नाइन अपॉन फोर्टी फोर की, तो नाइन अपॉन फोर्टी फोर को किससे मल्टीप्लाई कराना है, वही जितना हमारा एलसीएम आया था, क्या आया था, थ्री नाइन्टी सिक्स आया था। अब फोर्टी फोर का हमें थ्री नाइन्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कराना है तो कितना आंसर है, कितनी बार में कट होगा, तो ये नाइन टाइम्स में कट हो जाएगा। ठीक है, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, थर्टी नाइन, हाँ, और नाइन नाइन जा एट्टी वन, यहाँ पे एट्टी वन लिख लिया। अब बारी है फाइव अपॉन थ्री की, तो अब फिर फाइव अपॉन थ्री को लेकर जाएंगे, कितने से मल्टीप्लाई कराएंगे, थ्री हंड्रेड नाइन्टी सिक्स से कराएंगे। तो करिए थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री टू जा सिक्स आ गया। हम्म, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स। अब इनका इनसे करा लीजिए, तो फाइव टू जा टेन आ गया और उसके बाद फाइव थ्री जा फिफ्टीन, वन सिक्सटीन आ गया और फाइव वन जा फाइव और सिक्स आ गया। अब तीनों को ऐड कर लीजिए तो कितना आएगा, वन और जीरो, यहाँ पे आ गया वन और ये सिक्स एट फोर्टीन और एक फिफ्टीन आ गया और वन कैरी है और सिक्स सेवन और eight, eight hundred fifty one upon three nine six आ गया और ये आपका आंसर। तो I hope आपको इस वाला क्वेश्चन समझ में आया होगा। इसमें क्या करना था, मिक्स Fraction को इम्प्रॉपर बना के फिर फाइव ऊपर चला जाएगा, नाइन ऊपर चला जाएगा, फाइव ऊपर चला जाएगा, फिर तीनों डिनोमिनेटर्स का एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम निकालने के बाद बारी बारी से सारे Fraction को साइड में लेकर जाएंगे और डिनोमिनेटर जितना एलसीएम आता है उससे मल्टीप्लाई कराएंगे, जो भी रिजल्ट मिलेगा उसको यहाँ पे लिख के प्लस करके आंसर ले आएंगे। अब ये वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। The product of two number is इतना, if one of them is इतना, फाइंड द अदर नंबर। मतलब अगर दो नंबर को मल्टीप्लाई करोगे तो ये मिलेगा। हम्म, अगर उनमें से एक नंबर ये है तो दूसरा नंबर पता करिए। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, दो नंबर को जब मल्टीप्लाई करेंगे, कोई भी दो नंबर हो, जैसे मान लो ये एक नंबर है और एक ये नंबर है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा आंसर में two point zero zero one six, ये आंसर मिलेगा। अगर उन दोनों में से कोई एक डिजिट दिया है, जैसे मान लो जीरो पॉइंट सेवन टू दिया हुआ है, ठीक है, और दूसरा नंबर नहीं दिया है, तो कह रहे हैं कि वही दूसरा नंबर क्या होगा।
तो आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा कि दो नंबर को मल्टीप्लाई करने पर ये आंसर मिलेगा। उन दोनों में से कोई एक नंबर दिया है तो दूसरा नंबर भी have to find out. तो क्या करेंगे सर इसमें, इसमें क्या करेंगे, जिसको जिसकी वैल्यू निकालनी है उसको छोड़ के बाकी सब बाराती को उधर भेज देंगे। तो बाराती मल्टीप्लाई में है तो उधर जाके डिवाइड में हो जाएँगे। तो two point zero zero one upon one six और अपॉन में आ गया सेवेंटी टू आ गया, जीरो पॉइंट सेवन टू आ गया। अब उसके बाद सर क्या करेंगे, अब उसके बाद यहाँ से पॉइंट हटा दीजिए सिंपली। ऊपर पॉइंट हटाएँगे तो नीचे जीरो बढ़ेगा, नीचे पॉइंट हटाएँगे तो ऊपर जीरो बढ़ेगा। ठीक, याद रखिए। पॉइंट कट किया, पॉइंट के बाद कितने डिजिट थे, फोर, तो यहाँ पे कितने जीरो बढ़ेंगे, फोर। यहाँ पॉइंट कट कर दें, पॉइंट के बाद कितने डिजिट थे, ये फोर लगाने से पहले, फोर लगाने से पहले कितने डिजिट थे, टू, तो यहाँ पे कितने जीरो बढ़ जाएँगे, टू। इसको अब ठीक से लिख लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ हो जाएगा two zero zero one six zero zero और अपॉन में आ जाएगा seven two zero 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 zero. फिर से देख लीजिए, पॉइंट हटा, पॉइंट के बाद फोर डिजिट थे, नीचे फोर जीरो बढ़ा, यहाँ पॉइंट हटा, पॉइंट के बाद दो डिजिट थे तो दो जीरो बढ़ा, जीरो से जीरो कट कर दिया, जीरो से जीरो कट कर दिया। अब जो नंबर बचा है उसको डिवाइड करिए, डिवाइड करके पॉइंट में आंसर आएगा, वो पॉइंट में आंसर जो आएगा उसको आप यहाँ पे लिखिए, कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या आंसर आता है। चलिए आज के लिए इतने ही क्वेश्चन। तो एक होमवर्क आपका यहाँ पे है इलेवन नंबर में, और कुछ होमवर्क आपको प्रीवियस उसमें था, प्रीवियस पेज में सेवन्थ वाला आपके लिए होमवर्क है, और उसके बाद यहाँ सिक्स्थ वाला होमवर्क है। तो आप ये सारे क्वेश्चन को अच्छे से लगाइएगा। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी, इसमें अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, आप इसको ट्राई करिए। और यहाँ पे देखिए दो क्वेश्चन और बचे हैं, लेकिन वीडियो ज़्यादा लंबी हो जा रही है इसलिए नहीं लगवा रहे। ये देखिए ये क्वेश्चन है और ये सिंप्लीफाई करने वाला है, तो अगर कर पाइए तो इन दोनों को भी करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।